Hello guys, welcome back to another video. और इस video में हम देखने वाले हैं कि एक necessary condition for the convergence of a series. तो एक नेसेसरी कंडीशन क्या है एक series कन्वर्जेंट होने के लिए, और ये नेसेसरी एंड सफिशिएंट नहीं है, सिर्फ नेसेसरी है। तो पहले हम इसका theorem देख लेते हैं। तो इस theorem का पहले हम स्टेटमेंट यहाँ पर लिख लेते हैं। सो, यहाँ पर ये बताया जा रहा है कि a necessary condition a necessary condition for the convergence convergence of a series, a necessary condition for the convergence of a series un, तो अगर ये series हुआ summation un is limit un equals to 0। तो ये है theorem और इसको हम अभी प्रूव करेंगे और इसका converse जो ट्रू नहीं है वो भी हम देखेंगे। तो मैं पहले मैं बता देता हूँ कि नेसेसरी कंडीशन का मतलब क्या होता है। तो आप पहले इसको समझने की कोशिश करो कि ये necessary condition for the convergence of a series, कि एक series कन्वर्जेंट कन्वर्जेंट होगा उसके लिए नेसेसरी कंडीशन है ये चीज़। मतलब मतलब अगर एक series सपोज यूएन एक series है, यूएन इज कन्वर्जेंट, अगर ये कन्वर्जेंट होगा तो ये इम्प्लाई करेगा कि limit un equals to है 0। तो एक चीज़ मैं आपको यहाँ पर बता दूँ कि यहाँ पर एक आ, अच्छा example मुझे याद आ रहा है। तो मेरे टीचर ये कहा करते थे कि जब भी ये नेसेसरी वाला चीज़ जो आता था तो वो एक बहुत अच्छे से example देकर ये सम, समझाते थे कि नेसेसरी कंडीशन का मतलब क्या होता है और नेसेसरी एंड सफिशिएंट कंडीशन में डिफरेंस क्या है। तो वो चीज़ मैं आपको यहाँ पर बताना चाहूँगा कि नेसेसरी मतलब आ, मतलब मैं आपको समझ समझाता हूँ कि यहाँ पर है कि यूएन की कन्वर्जेंट के लिए एक नेसेसरी कंडीशन है limit un equals to 0। इसका मतलब है कि यूएन अगर कन्वर्ज करेगा तो ये ज़रूर होगा। तो इस तरीके से हम कह सकते हैं कि हायर सेकेंडरी हायर सेकेंडरी आपको पास करने की एक नेसेसरी कंडीशन है। अगर आपने हायर सेकेंडरी पास कर दिया है तो इसका एक नेसेसरी कंडीशन ये होगा कि आपने सेकेंडरी भी सेकेंडरी भी आपने सेकेंडरी एग्जाम जो होता है टेंथ के पास, टेंथ के बाद, तो उसको भी आपने पास किया होगा। तो ये इसका एक नेसेसरी कंडीशन हो गया। सेकेंडरी पास, एच एस पास या फिर हायर सेकेंडरी पास का एक नेसेसरी कंडीशन हो गया। क्योंकि अगर आपने सेकेंडरी पास नहीं किया तो आप यहाँ पर एच एस या फिर हायर सेकेंडरी में एग्जाम ही नहीं दे सकते। तो ये इसका एक नेसेसरी पार्ट हो गया। लेकिन ये इम्प्लाई नहीं करेगा ये चीज़ कि अगर आपने टेंथ पास कर लिया है तो आप हायर सेकेंडरी भी पास कर जाओगे, ये इसको हमेशा इम्प्लाई नहीं कर सकता। इस तरीके से आप इसको याद रखने की कोशिश करना कि यूएन एक कन्वर्जेंट है यहाँ पर अगर, तो ये इम्प्लाई करेगा कि यूएन का लिमिट जो है यहाँ पर एन टेंड्स टू इन्फिनिटी इसका मतलब होता है, तो ये जो लिमिट होता है ये ज़ीरो होगा, लेकिन ये ऑपोजिट में इम्प्लाई नहीं करेगा। ओके, कि अगर यूएन एक कन्वर्जेंट, मतलब अगर लिमिट इसका यूएन एक series है, यहाँ पर ये ये एक series है समेशन यूएन, और अगर limit un equals to zero है तो ये कन, हमेशा ये इम्प्लाई नहीं करेगा कि यूएन एक कन्वर्जेंट series हो। तो वो converse पार्ट हम यहाँ पर देखेंगे। तो ये जो केस मैंने कहा यहाँ पर, तो इसको हम कहते हैं नेसेसरी, नेसेसरी कंडीशन, कि एक दूसरे को इम्प्लाई करेगा लेकिन वो ऑपोजिट में से इम्प्लाई नहीं कर सकता। तो अभी आप देखो नेसेसरी एंड सफिशिएंट कंडीशन किसको कहते हैं, मैं उसका एक example देता हूँ। तो हमने पिछले वाले जो क्वेश्चन किया था principle of convergence, Cauchy's principle of convergence, तो वो था नेसेसरी एंड सफिशिएंट। तो उसको हम एक छोटा सा example से समझते हैं कि अगर किसी ने अच्छे से स्टडी किया हो, मतलब पढ़ाई जो अच्छे से करेगा वो इम्प्लाई करेगा कि उसकी ग्रेड भी अच्छा हो, उसे मार्क्स या फिर ग्रेड कहो या फिर मार्क्स कहो, तो वो उसको क्या आएगा, वो भी अच्छा होगा उसका। तो अगर किसी का ग्रेड अच्छा है तो हम कह सकते हैं ऑपोजिट में कि उसने अच्छे से पढ़ाई किया होगा। तो इसको आप कह सकते हो नेसेसरी एंड सफिशिएंट, कि एक चीज़ दूसरे को इम्प्लाई करता है और वो भी बैक में पहले वाले को इम्प्लाई करेगा। तो इसको हम कहेंगे नेसेसरी एंड सफिशिएंट कंडीशन, कि दोनों एक दूसरे को इम्प्लाई करेगा, लेकिन इस केस में ऐसा नहीं होगा। तो ये हुआ नेसेसरी कंडीशन और इसे कहते हैं हम नेसेसरी एंड सफिशिएंट कंडीशन। तो पहले वाला जो क्वेश्चन हमने किया था इसके पहले, तो वहाँ पर हमने नेसेसरी एंड सफिशिएंट कंडीशन वाला किया था, तो अभी हम करेंगे सिर्फ नेसेसरी कंडीशन। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, हम पहले मान लेंगे कि यूएन जो series है वो कन्वर्जेंट है और उससे हम दिखाएंगे कि limit un equals to zero हो जाएगा। तो यहाँ पर हम लिखते हैं इसकी जो प्रूफ, इसका प्रूफ है कि let let u n be convergent, then then for a pre assign positive epsilon, जो हमने पिछले क्वेश्चन से क्वेश्चन में किया था, जो, अ, कॉचीज प्रिंसिपल ऑफ Convergence था कि then for a pre assigned positive epsilon there exist a natural number m such that क्या होगा u n plus 1 plus u n plus 2 plus u n plus p less than epsilon for all n greater equals to m and for p, uh, for, for every natural number p, every natural number p। तो ये वाला जो हमने लिखा है ये प्रीवियस क्वेश्चन से है, कॉचीज प्रिंसिपल ऑफ Convergence से। तो ये हमें मिला। तो हमने यहाँ पर लिखा कि ये, अ, इम्प्लाई करता है कब, for all n greater equals to m and for every natural number p। मतलब p का वैल्यू अगर हम, अ, 1 रखें या फिर 2 या फिर 3, तो ऐसे कोई भी हम अगर नेचुरल नंबर की वैल्यू रखें p के ऊपर, p का वैल्यू, तो ये ट्रू होगा। Then taking p equals to 1 we get, तो p का वैल्यू अगर 1 रखेंगे तो इसका वैल्यू क्या हो जाएगा। अब देखो p का वैल्यू यहाँ पर ये जो चीज़ यहाँ पर दिया हुआ है, तो यहाँ पर अगर p का वैल्यू 3 होता तो ये क्या होता, ये होता u n plus 1 plus u n plus 2 plus u n plus 3, ये होता। तो p का वैल्यू अगर 2 होता, अ, तो ये होता है p u n plus 1 plus u n plus 2, और यहाँ पर है p का वैल्यू 1, तो ये हो जाएगा यू एन प्लस 1, सिर्फ ये वाला एलिमेंट यहाँ पर बच जाएगा। ओके, सो यहाँ पर हम लिखेंगे अगर p का वैल्यू 1 है तो ये चीज़ क्या हो जाएगा यहाँ पर यू एन प्लस 1, ये हो गया less than epsilon for all n greater equals to m। अब एक चीज़ देखो, तो एक, अ, सपोज यू एन ये एक सीक्वेंस है, यहाँ पर यू एन तो एक सीक्वेंस है और समेशन यू एन एक series है। ओके, यहाँ पर यू एन एक सीक्वेंस है और समेशन यू एन जो है उसे हम कहते हैं series, जो इस सीक्वेंस पे डिपेंड करता है। अब देखो सपोज यू एन एक सीक्वेंस है और हम कैसे दिखा देते हैं ये कि इसका लिमिट जो है, अ, 0 है, तो limit u n equals to 0, इससे हम इसको ऐसे भी लिख सकते हैं कि यू एन माइनस 0 ये अगर एप्सिलॉन से छोटा है, ओके, तो इस ये इम्प्लाई करेगा यू एन अगर ये एप्सिलॉन से छोटा है। तो यहाँ पर जो दिया गया है, यहाँ पर हमारे पास जो है U N plus one epsilon से छोटा है। तो देखो अब यू एन प्लस वन इससे हमें अगर एन का हम वैल्यू यहाँ पर रखेंगे 1 2 3 करके, तो हमें you one, you two, you three सारा का सारा सीक्वेंस मिल जाएगा यू एन। तो यू एन प्लस वन यहाँ पर दिया गया है, तो इससे भी सिर्फ फर्स्ट टर्म को छोड़कर, यू वन को छोड़कर अगर हम 1 2 3 यहाँ पर रखते जाएंगे तो सिर्फ वा-, यू वन को छोड़कर you two, you three, you four, you five सभी के सभी जो है, अ, एलिमेंट्स उस सीक्वेंस का हमें मिल जाएगा। तो हमें वो सीक्वेंस यहाँ पर मिल जाएगा यू एन वाला, सिर्फ यू वन को छोड़कर। तो इसीलिए इसको भी हम इस तरीके से लिख सकते हैं, जैसे कि U N less than epsilon है, इम्प्लाई करेगा लिमिट यू एन 0 है, उसी तरीके से इसको यू एन प्लस वन है, एप्सिलॉन से छोटा है, तो इससे हम इसको लिख सकते हैं कि limit u n equals to 0। Okay, तो इससे हम इसको लिख सकते हैं ऐसे। तो हमने यहाँ पर, अ, लिया, एज्यूम किया था कि यू एन एक कन्वर्जेंट है series, कन्वर्जेंट series है, और वहाँ से हमने दिखा दिया यहाँ पर कि लिमिट यू एन जो है वो 0 है। तो अभी इसका जो है हम converse पार्ट करेंगे। So the converse is not true, the converse is not true मतलब क्या कि अगर limit u n equals to 0 है तो वो series कन्वर्जेंट नहीं भी हो सकता है। तो यहाँ पर हम लिखेंगे कि that is limit u n equals to 0 does not necessarily, necessarily imply, imply, uh, limit un equals to 0 does not necessarily imply convergence of the series summation un।
तो अभी मैं नेक्स्ट पेज में लिखता हूँ, तो मैं फिर से उसे एक बार यहाँ पर लिख लेता हूँ जो हमने लिखा था converse पार्ट के लिए कि the converse, the converse is not true, not true, that is, that is, uh, limit un, limit, uh, okay, limit un equals to 0 does not necessarily imply, imply convergence of the series, of the series un, because, because the sufficient, sufficient condition for the convergence of the series। तो यहाँ पर हम बता रहे हैं कि उसकी सफिशिएंट कंडीशन क्या है कि कब वो, अ, limit un 0 होकर भी कब वो, अ, कन्वर्जन नहीं हो सकता। तो ये आप लिखो, पहले मैं इसको लिख के आपको बताता हूँ कि because the sufficient condition for the convergence of the series un states that, states that for a pre-assigned, pre-assigned epsilon there must be, must exist, for a pre-assigned epsilon there must exist a natural number m such that। तो यहाँ पर हम बता रहे हैं कि कब ये कन्वर्ज होता है कि जब, अ, Cauchy's principle of convergence true होता है। तो वही यहाँ पर लिखा गया है because the sufficient condition for the convergence of the series un states that for a pre-assigned epsilon there must exist a natural number m such that क्या होता है यहाँ पर un plus 1 plus un plus 2 plus un plus p less than epsilon for all n greater equals to m and for every natural number p, और हम ऐसे लिख सकते हैं for p equals to 1 2 3 and so on. Therefore, Therefore the sum of p consecutive terms consecutive terms of the series, therefore the sum of p consecutive terms of the series, मतलब जो ये है must be, must be less than epsilon। कि हम यहाँ पर इसको ही लिख रहे हैं अच्छे से कि अगर ये ट्रू होगा उसका मतलब क्या है कि ये जो p consecutive term का वो जो series है उसका p consecutive term 1 से लेकर आप देख सकते हो n plus one, n plus two करते करते p तक, इसकी जो समेशन सम होगा, इसका जो सम होगा वो क्या होगा, उसका वैल्यू ए कोई भी एक pre assigned, pre assigned epsilon से छोटा होगा, less than. Therefore the sum of p consecutive terms of the series of this series must be less than epsilon whatever, whatever natural number p, natural number p may be. कि हम p का कोई भी वैल्यू यहाँ पर रखें, हम 100 तक ले या फिर 1000 तक ले p का वैल्यू, तो ये जो सम है ये हमेशा एक प्री असाइंड एप्सिलॉन से छोटा होना चाहिए, whatever natural number p may be. The condition must be, must be satisfied for all p, not for and all p and not for only a particular p. तो इसका मतलब मैं इन शॉर्ट बताता हूँ कि सपोज आपने कोई एक वैल्यू यहाँ पर ले लिया एप्सिलॉन का कि वन बाई थ्री, ओके, सपोज हमने ये ले लिया, तो उसके अकॉर्डिंग आपको एक m का वैल्यू मिलेगा, m उसका कोई एक वैल्यू है, तो उसके लिए जो है ये समेशन हमेशा एप्सिलॉन से छोटा होगा फॉर ऑल, ऑल पी। तो यहाँ पर पी का वैल्यू आपने सपोज, अ, 1000 रख दिया, तो n प्लस वन से लेकर n प्लस थाउजेंड तक की जो ये समेशन होगा वो एप्सिलॉन से छोटा होगा। सपोज हमने p का जगह पर अब, अ, 1 करोड़ रख दिया, 10 मिलियन, तो भी क्या होगा, ये ज़रूर एप्सिलॉन से छोटा होगा ये जो समेशन। अब देख रहे हो अगर p का वैल्यू हम चेंज कर देंगे तो इसकी जो है, आ, ये ज़्यादा हो जाएगा। ओके, अभी यहाँ पर सपोज अगर p का वैल्यू हमने रख दिया टू, तो यहाँ पर टू एलिमेंट होगा, n प्लस वन और n प्लस टू। थाउजेंड रख दिया तो यहाँ पर थाउजेंड एलिमेंट्स हो जाएगा उसका सम। तो कोई भी p का वैल्यू के लिए, कोई भी p फॉर ऑल p, ये वाला चीज़ एप्सिलॉन से छोटा होना चाहिए, not for only a particular p, छोट कोई भी पर्टिकुलर p के लिए नहीं, कोई भी p के लिए। तो अभी हम, तो ये हो गया statement converse is not true, और उसकी जो स्टेटमेंट हमने यहाँ पर लिख दिया। अब इसके ऊपर एक example हमको देना होगा कि जिससे प्रूफ हो जाए कि जिसका लिमिट जो है ज़ीरो है लेकिन वो कन्वर्जेंट नहीं है। तो हम अभी एक जो है example ले, लेंगे। Let us consider the series un where un equals to 1 by n। तो मैंने पहले ये बताया था कि ये जो सी, series होता है हार्मोनिक series में, मैंने ये बताया था कि ये जो series होता है वन बाई एन, ये जो series होता है इसको हम ऐसे लिख सकते हैं one plus one by two plus one by three plus one by four and so on. इसको हम कहते हैं हार्मोनिक series, हार्मोनिक series. और ये होता है क्या, ये एक डाइवर्जेंट series होता है। तो यहाँ पर अब इसकी प्रूफ जो है देख सकते हो कि ये कब ये कैसे ये डाइवर्जेंट होता है। तो let us consider the series un where un equals to one by n. Here limit un, देख सकते हो लिमिट इसका क्या होगा, अगर एन टेंड्स टू इन्फिनिटी करेंगे, नीचे एन है, अगर नीचे इन्फिनिटी आ जाएगा वन बाई इन्फिनिटी तो ये ज़ीरो हो जाएगा। सो यहाँ पर limit un है zero, but un is a divergent series. तो un एक डाइवर्जेंट series है। अब देखो कैसे, here S n plus p minus S n equals to, तो इसका वैल्यू हमको कैसे मिलेगा, एस एन और S n, S n plus P और माइनस एस एन का। सो एस एन का मतलब क्या होता है, अब देखो series क्या है यहाँ पर, series है ये है कि यहाँ पर series जो है ये है ऐसा one plus one by two plus one by three, ऐसे करते करते वन बाई एन, हाँ, सो ऐसे ऐसे करते करते ये जाता है।
तो यहाँ पर एस एन का वैल्यू क्या होगा, एन तक की जो है समेशन, मतलब एस एन है यहाँ पर one plus one by two plus one by three and so on plus one by N, ये है एस एन। अब देखो एस एन प्लस पी क्या है, ये है one, uh, plus one by two plus one by three plus one by N plus P तक जाएगा ये, plus one by N plus one plus one by N plus two, ऐसे करते करते plus one by N plus P. तो अगर हम इसको, अ, इससे अगर इसको माइनस कर देंगे तो ये जो पार्ट यहाँ पर है, तो अगर हम करेंगे S N plus P minus S N, तो ये वाला जो पार्ट यहाँ पर है ये जो है कैंसिल हो जाएगा, तो हमारे पास सिर्फ बचेगा ये वाला पार्ट। तो हम लिख सकते हैं इसको S N plus P minus S N, इसको लिख सकते हैं one by N plus one plus one by N plus two plus one by N plus P. अब देखो if we take P equals to N, if we take P equals to N, अगर पी का वैल्यू हमने यहाँ पर एन रख दिया, S N plus P minus S N, मतलब इसका वैल्यू क्या हो जाएगा, इसका वैल्यू हो जाएगा। तो अब देखो हमने ये मॉड यहाँ से हटा रहे हैं क्योंकि ये सारा का सारा जो है पॉजिटिव टर्म है। ओके, सो हमने क्योंकि इसके अंदर अगर पॉजिटिव टर्म हो तो हम मॉड दे या फिर ना दे एक ही वैल्यू होता है कि थ्री का वैल्यू जो है और मॉड के अंदर प्लस थ्री का वैल्यू जो है एक ही है, तो इसलिए हमने यहाँ पर मॉड यहाँ से जो है उठा लिया है। तो इसको हम लिख सकते हैं अगर p का वैल्यू है क्या n, तो ये क्या हो जाएगा one N, one by N plus one plus one by N plus two, ऐसे करते करते यहाँ पर क्या हो जाएगा, यहाँ पर हो जाएगा one by N plus N, मतलब वन बाई टू एन। तो ये आप देखो क्या है यहाँ पर कि इसको हम ऐसे लिख सकते हैं। अब ये चीज़ देखो कि, अ, वन बाई एन प्लस वन ये वन बाई टू एन से छोटा है या फिर बड़ा है, ये है, अ, वन बाई टू एन से बड़ा, क्योंकि एन प्लस वन ये टू एन से छोटा है अगर एन का वैल्यू वन ना हुआ तो। ओके, कोई भी बड़ा एक एन आप, अ, लो तो N plus, अ, N plus one two N से छोटा। अब देखो यहाँ पर, तो ये बहुत ही छोटी सी चीज़ है, आपको मैं <laughs> ज़्यादा ही नहीं, अ, समझने, समझाने की ज़रूरत नहीं है। तो क्योंकि एन प्लस वन छोटा है और टू एन बड़ा है तो इसलिए ये जो फ्रैक्शन है ये ज़्यादा हो गया, ये छोटा हो गया। Similarly one by N plus two ये भी वन बाई टू एन से बड़ा है। ऐसे करते करते जब हम पहुँचेंगे one by N, uh, plus N minus one, तो ये हो जाएगा मतलब टू एन माइनस वन। सो ये भी वन बाई टू एन से बड़ा है और वन बाई टू एन जो है वो वन बाई टू एन से इक्वल है। तो अगर हम लेफ्ट और राइट को ऐड कर देंगे तो हमें क्या बचेगा यहाँ पर कि one by n plus one plus one by n plus two, ऐसे करते करते plus one by two n, ये क्या होगा, ये ज़्यादा होगा किससे, one by two n plus one by two n plus one by two n, ये एन टाइम्स है। ओके, तो वैसे ही हम लिख सकते हैं कि इसका वैल्यू किससे बड़ा है, one by two n plus one by two n plus one by two n, ये है एन टाइम्स। तो इसका क्या वैल्यू है इसका, तो एन टाइम्स है तो ये हो जाएगा क्या, ये हो जाएगा, इसका वैल्यू हो जाएगा एन बाई टू एन, क्योंकि एन टाइम्स है ये, अगर ऐड कर देंगे और ये कैंसिल हो जाएगा, हाफ वन बाई टू हो जाएगा। सो इसका वैल्यू हमारे पास आ गया वन बाई टू। सो हमें क्या मिला यहाँ पर, so S n plus P minus S n, ये हो गया इक्वल्स टू, इक्वल्स टू नहीं, हाफ से वन बाई टू से ज़्यादा हो गया। आप देखो तो ये जो डिफरेंस आ गया पार्शियल सम का, ये आ गया हाफ से ज़्यादा, वन बाई टू से ज़्यादा। तो अब देखो कि अगर हम कोई भी एप्सिलॉन यहाँ पर चूज़ करें, सपोज हमने यहाँ पर रख दिया एप्सिलॉन की वैल्यू वन बाई थ्री जो कि वन बाई टू से छोटा है, तो ये जो S n plus P minus S n का वैल्यू है ये तो हाफ से ज़्यादा होगा, तो ऑफकोर्स ये वन बाई थ्री से भी ज़्यादा होगा। तो इसका मतलब ये कन्वर्जेंट नहीं है, क्योंकि अगर ये कन्वर्जेंट होगा तो कन्वर्जेंट के लिए ये जो डिफरेंस है ये एप्सिलॉन से छोटा होना चाहिए, ये चीज़ को फुलफिल करना चाहिए यहाँ पर। लेकिन ये उल्टा हो रहा है, ये, ये एप्सिलॉन का वैल्यू है और ये इससे ज़्यादा हो रहा है, तो इसका मतलब ये जो एस एन जो सीक्वेंस है वो कन्वर्ज नहीं करेगा, इसका मतलब जो series है वो भी कन्वर्ज नहीं करेगा। तो हम यहाँ पर लिख देंगे यहाँ पर कि therefore, therefore S n plus P minus S n can not be made, can not be made less than a chosen और a pre assigned positive epsilon, positive epsilon less than half और less than one by two for every natural number p.
तो ऐसे हम नहीं कर सकते कि कोई भी नेचुरल नंबर पी के लिए ये जो चीज़ है वो कोई भी प्री असाइन पॉजिटिव एप्सिलॉन से छोटा हो, ये ये चीज़। तो इसका मतलब कि एस एन कन्वर्ज नहीं करेगा तो उसका मतलब जो series है so the series is series so the series is divergent. तो यहाँ पर दो क्वेश्चन हो गया। एक है कि जो necessary condition है उसका converse पार्ट जो ट्रू नहीं है हमने वो दिखाया, और एक चीज़ आपने देखा कि इससे हमने दिखाया है कि जो हार्मोनिक series होता है वन बाई एन को एक्सपेंड करके, वो हार्मोनिक series जो है कैसे डाइवर्जेंट है उसका भी हमने यहाँ पर प्रूफ कर दिया है। तो दो क्वेश्चन आपके यहाँ पर कवर हो गया। तो इसके बाद वाले video पे हम क्वेश्चन करेंगे। तो I hope कि आपको ये जो क्वेश्चन था अच्छे से समझ में आया है। तो आप ज़रूर कमेंट में बताना कि आपको कौन सा पार्ट कैसा लगा, मतलब अगर कहीं पर कोई डाउट है तो। तो आज के video में बस इतना ही, हम मिलते हैं अगली video पे, तब तक के लिए good bye and take care.